क्या अब सरकार आईपीसी, सीआरपीसी और एविडेंस की तरह संविधान को बदलने की तैयारी कर रही है? ये बात इसलिए चर्चा में है क्योंकि प्रधानमंत्री की इकोनॉमिक एडवाइजरी कमेटी के चेयरमैन विवेक देव रॉय, उन्होंने द प्रिंट में एक आर्टिकल लिखा जिसमें वह लिखते हैं, there is a case for we the people to embrace a new constitution. उनके कहने का मतलब है कि नया संविधान अपनाने का अब आधार दिखाई दे रहा है और इस बारे में विचार किया जाना चाहिए। जैसे ही यह खबर मीडिया में आई, बवाल मच गया। क्या सरकार संविधान बदलना चाहती है? आपको एक जानकारी दे दूं कि 1973 में जो केशवानंद भारती का जजमेंट आया था सुप्रीम कोर्ट का, जिसमें लगातार 32 दिनों तक आर्गूमेंट किया था नाना पालकीवाला ने, जो काफ़ी चर्चित जूरिस्ट थे और हमारे देश के एक सम्मानित अधिवक्ता रह चुके हैं। उनके दिए गए आर्गूमेंट के बाद 13 जजों की बेंच ने बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन, जिसे आप आधारभूत संरचना का सिद्धांत कह सकते हैं, को let down किया था। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने साफ बात कही है, the power to amend the constitution is given in article 368 of Indian constitution is not equivalent to create a new constitution. मतलब यह है कि संशोधन का अधिकार संविधान निर्माण के तुल्य नहीं है। संविधान निर्माण का अधिकार सिर्फ संविधान निर्माती सभा, जिसे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ऑफ इंडिया के पास था, जिसके ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरपर्सन डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी। तो ये बात आई कहाँ से? विवेक देव रॉय अपने आलेख में लिखते हैं कि हमने जो संविधान 1950 में अपनाया था वह अब वैसा नहीं रह चुका है। इसमें संशोधन किए गए हैं और संशोधन हमेशा अच्छे कार्य के लिए नहीं किए गए हैं। हालांकि 1973 से बताया जा रहा है कि बेसिक स्ट्रक्चर नहीं बदला जा सकता, भले ही संसद के जरिए लोकतंत्र की जो इच्छा हो, अगर इसके खिलाफ कुछ हुआ तो अदालतें इसकी व्याख्या करेंगी। लेकिन विवेक देवरॉय कहते हैं कि 1973 का जजमेंट मौजूदा संविधान के लिए है, ना कि नए संविधान के लिए। विवेक देवरॉय ने एक बात और लिखी है कि शिकागो लॉ स्कूल ने कई देशों का लिखित संविधान का अध्ययन किया और उन्होंने अपने रिसर्च में पाया कि किसी भी देश का लिखित संविधान की आयु सिर्फ 17 वर्ष की होती है। विवेक देवरॉय का कहना है कि 1973 से 2023 आते आते लगभग 70 वर्ष से अधिक हो चुके हैं, जबकि शिकागो लॉ स्कूल की रिसर्च कहती है कि संविधान की आयु केवल 17 वर्ष की है। अब मैं इस लेक्चर के द्वारा आपको बता दूं कि संविधान जैसा 1950 में था अब ऐसा नहीं है। 100 से अधिक संशोधन इसमें किए जा चुके हैं। संविधान देश और परिस्थितियों के हिसाब से लगातार बदलता रहा है।
तो शिकागो लॉ स्कूल की रिसर्च यहाँ काम नहीं आती है, जिसमें कहा गया था कि संविधान की आयु सत्रह साल की होती है। फिर भी यह बात आती है कि क्या सरकार संविधान को बदल सकती है? और क्या केशवानंद भारती का जजमेंट था वह मौजूदा संविधान पर ही लागू होता है? तो इस बात को पूर्णतः स्पष्ट कर देना चाहिए कि संविधान बनाने का अधिकार पूर्णतः कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के पास था। मौजूदा सरकार और संसद संविधान का निर्माण नहीं कर सकती हैं। इनके पास केवल संविधान संशोधन का ही अधिकार है। और केशवानंद भारती का जजमेंट मौजूदा संविधान या नए संविधान के लिए नहीं, बल्कि पूरे देश के संविधान के लिए है। और संसद नया संविधान नहीं बना सकती है, इस बात को स्पष्ट कर देना चाहिए।